नमस्कार मित्रों, Desai Tuitions में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं 9th standard Maharashtra board new syllabus science का सेवनटीन्थ चैप्टर, जिसका नाम है introductionToBiotechnology। ये इसका चौथा यानी फोर्थ वीडियो है। आगे बढ़ने से पहले मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भरपूर शेयर कीजिए। कुछ डाउट्स हो तो नीचे कमेंट में पूछिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे दूसरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैंने उनकी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में फर्स्ट पिन कमेंट में शेयर की है। तो चलिए शुरू करते हैं। Agri tourism. If sufficient land is available, the emerging field of agri tourism would be a good business. अगर किसी व्यक्ति के पास अच्छे बड़ी मात्रा में आ, आ, ज़मीन है जो उपजाऊ है, जिस पर खेती की जा सकती है, तो वहाँ पर एग्री टूरिज्म बहुत अच्छा बिजनेस हो सकता है। आपने देखा होगा एग्री टूरिज्म जैसे बहुत से लोग हुरडा पार्टीज के लिए जाते हैं, वहाँ पर बहुत मौज करते हैं, ठीक है, वहाँ पर ट्रैक्टर्स में घूमते हैं, बैलगाड़ी में घूमते हैं वगैरह वगैरह, बहुत से एंजॉय करते हैं। उसमें जो बहुत से फ्रूट्स खाए जाते हैं, तो उसमें बहुत एक अच्छा एक्सपीरियंस होता है, तो उसे बोलता है agri tourism, Hurda party. Plantlets of flowering, medicinal, ornamental, vegetable plants and fruit trees can be produced on a large scale by the tissue culture technique. हमने ये देखा है, पिछले वीडियो में ये देखा है कि टिश्यू कल्चर की टेक्निक को यूज करके फ्लावर्स वाले प्लांट्स हो या आयुर्वेदिक मेडिसिनल प्लांट्स हो या शोभादायक म्हणजे जो सुशोभित करने वाले प्लांट्स होते हैं ऑर्नामेंटल, या फिर वेजिटेबल्स हो या फ्रूट्स के ट्रीज हो, उनके प्लांटलेट्स यानी छोटे छोटे रोपटे ज्याला म्हणतात, उनके छोटे छोटे प्लांट्स ग्रो करके करवाए जा सकते हैं टिश्यू कल्चर से। And by growing some of the plants fully, a self sufficient agri tourism centre can be developed. और बाद में उन्हें पूरा एक बड़ा पेड़ ग्रो करके आप उनसे एग्री टूरिज्म बहुत अच्छे तरीके से कम समय में, कम कालावधि में डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि टिश्यू कल्चर वाले फास्ट ग्रो करते हैं, ठीक है। देखिए some of the fruit trees in agri tourism centre, यहाँ पर देखिए केले दिखाए हैं ये, ठीक है, ये आंवला है, mango, chikoo that is sapota, guava, coconut, custard apple and some other regional fruit trees. ये कुछ रीजनल फ्रूट ट्रीज है जो uh, एक पर्टिकुलर रीजन में ग्रो करते हैं, ठीक है। ग्वावा यानी पेरू, कस्टर्ड एप्पल यानी क्या होता है, सीताफल, सीताफल जिसे कहते हैं। uh, फिर शेड गिविंग लोकल और एग्जॉटिक अट्रैक्टिव प्लांट्स, जो लोकल प्रजातियां हैं प्लांट्स की जो उस एनवायरनमेंट में अच्छे तरीके से ग्रो कर सकती है, वह वो भी लगा सकते हैं, जो छा, छाया देते हैं, छाँव देते हैं, या फिर एग्जॉटिक, जो एग्जॉटिक यानी फॉरेन के जो ब्यूटीफुल ट्रीज है अट्रैक्टिव, वो भी लगा सकते हैं, ठीक है। ऑर्नामेंटल एंड फ्लावरिंग प्लांट्स, जो सुशोभित करने वाले अट्रैक्टिव प्लांट्स होते हैं, फूलों के प्लांट्स होते हैं या फिर अच्छे सुंदर दिखने वाले प्लांट्स होते हैं, वो। बटरफ्लाई गार्डन, ये भी बहुत सुंदर होता है, डेवलप करना किया जा सकता है। बटरफ्लाई गार्डन यानी बहुत अगर फ्लावर्स होंगे आपके यहाँ तो बहुत सुंदर सुंदर बटरफ्लाइज भी आएँगे, ठीक है। तो ये इस, उस उसे उन्हें देखने के लिए बहुत से लोग आएँगे आपके यहाँ, तो आप, आपका अच्छा बिजनेस हो सकता है। फिर मेडिसिनल प्लांट गार्डन, मेडिसिन्स जिनसे बनाया जा सकता है ऐसे प्लांट्स लगाए जा सकते हैं, उससे आपको वो उनके जो औषधि गुण है वो बेचकर आपको अर्निंग भी हो सकती है अच्छी। फिर organic vegetables and fruits, organic यानी जिनमें केमिकल फर्टिलाइजर्स या पेस्टिसाइड्स नहीं यूज़ किए जाते, ऐसे बिल्कुल नेचुरल तरीके से ग्रो किए जाते हैं, उनको ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स दिए जाते हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स बिल्कुल नहीं यूज़ किए जाते, ऐसे इनको कहते हैं ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स। ऐसे इनको काफ़ी मांग है और वो काफ़ी महँगे बिके जाते हैं। नॉर्मल वेजिटेबल फ्रूट्स जिन जिस भाव में बेके बेचे जाते बेके बेचे जाते हैं उससे दुगना भाव होता है इनका। अगर आप देखेंगे एक ऑर्गेनिक इवन दालें होती है, पल्सेस होते हैं ऑर्गेनिक, पूरा अनाज भी होता है ऑर्गेनिक, फ्रूट्स भी होते हैं, वेजिटेबल, वो नियरली डेड 1.5 टाइम्स या फिर दोगुना उनकी प्राइस होती है, तो उसकी भी काफ़ी डिमांड है। People visit places with such attractions in large numbers. Uh, selling plantlets, seedlings, fruits, vegetables at such places can be quite profitable. Profitable. ऐसे स्थानों पर भेंट देने के लिए, विजिट करने के लिए बहुत से लोग आते हैं, ठीक है। बड़े बड़े शहरों में रहने वाले लोगों को इतना दिखाई नहीं देता, बटरफ्लाइज नहीं दिखने दिखते उनको, फिर अच्छे अच्छे अट्रैक्टिव ग्रीनरी फ्लावरिंग प्लांट्स वगैरह नहीं दिखने को मिलते, तो वो बहुत आते हैं। और उनको आप प्लांटलेट्स भी बे, बेच सकते हैं, फ्रूट्स बेच सकते हैं आपके यहाँ, वेजिटेबल्स जो है उसके उसे काफ़ी प्रॉफिट आपको हो सकता है। देखिए इस वेबसाइट पर जाकर, इस लिंक कर लिंक पर जाकर आप एग्री टूरिज्म के बारे में पता कर सकते हैं, ठीक है। एग्रो कॉम्प्लीमेंट्री ऑक्यूपेशंस, जो खेती से जुड़े हुए व्यवसाय होते हैं उन्हें कहा जाता है एग्रो कॉम्प्लीमेंट्री ऑक्यूपेशंस, जो बहुत क्लोज रिलेटेड होते हैं। उसमें से कौन सा है? ए है एनिमल हस्बेंड्री यानी पशुपालन। Visit a modern cowshed nearby and record the following points. आपके यहाँ अगर कोई गोठा ज्याला म्हणतात, जहाँ पर गाय भैंस रखे जाते हैं, उनका जो होम होता है गाय भैंसों का, वहाँ पर विजिट करिए और कुछ बातें आप रिकॉर्ड कर लीजिए, कौन से पॉइंट्स है वहाँ पर नोट कीजिए। द नंबर ऑफ कैटल, कितने प्राणी है, कितने गाय है, कितने भैंस है, कितने बैल, ठीक है। देयर वैरायटी, कौन से कौन से वैरायटी के हैं, कौन से कौन से प्रजाति के हैं, ठीक है। ये अलग अलग प्रजातियाँ हैं गायों की, ठीक है, ये भैंस की है, ठीक है। तो ऐसे अलग अलग प्रजातियाँ कौन सी कौन सी है उसके बारे में पता कीजिए। आ, फिर क्लीनलीनेस इन काउशेड, वहाँ पर क्या क्लीन अच्छा सफाई मेंटेन की जाती है। Arrangements for health care of cattle, उनके आरोग्य उनके स्वास्थ्य के लिए क्या केयर की जाती है, उनको वैक्सीन्स दिए जाते हैं, आ, कौन से वैक्सीन्स दिए जाते हैं, कितने पीरियड के बाद दिए जाते हैं, फिर उनको बीमारियों पर क्या औषधियाँ होती है, वो सब पता कीजिए। In India animal husbandry is practice for milk production and for using cattle as help in farming operations. देखिए हमारे यहाँ प्राचीन काल से बहुत ही हमारे, आपको तो पता है भगवान श्री कृष्ण भी गोपाल कहते हैं उन्हें, गाय का पालन करने वाले। तो पाँच छः सात हजार ये तो नोन हिस्ट्री है, मतलब पता है इतना हिस्ट्री, लेकिन उससे भी पुरातन काल में हमारे ऋग्वेदों, ऋग्वेद में भी लिखा गया है गोपालन के बारे में वगैरह। तो हमारे देश में तो प्राचीन काल से ये पशुपालन करते आ रहे हैं लोग लोग। और क्यों किया जाता है? क्योंकि मिल्क प्रोडक्शन, दूध पाने के लिए उत्पादन, और फार्मिंग में जैसे अलग-अलग काम होते हैं फार्मिंग में, हल चलाना, नांगरनी वगैरह, उसको, उसके लिए भी बैलों को यूज़ किया जाता है। Example, cows and buffaloes are raised for milk and bulls and male buffaloes for pulling the heavy loads. गाय भैंस जो होते हैं वो दूध के लिए पाले जाते हैं, और जो बैल होते हैं या सांड होते हैं उनको आ, भारी वजन कैरी करवाने के लिए भी उनको यूज़ किया जाता है। Local Indian varieties of cows like Sahiwal, Sindhi, Gir, Lal Kandhari, Deoni, Khillari, Dangi etcetera and exotic varieties like Jersey, Brown, Swiss, Holstein etcetera are kept for their milk. ये जो हमारे भारत की नेटिव प्रजातियाँ हैं, ये साहिवाल, सिंधी, गिर, लाल कंधारी, देवनी, खिल्लारी, डांगी, ये भारत की है ओरिजिनल प्रजातियाँ। और ये जो है ये एग्जॉटिक यानी फॉरेन की है, जर्सी गाय, ब्राउन स्विस, होल्स्टीन, ये सब फॉरेन की है। तो ये जो है हमारे भारतीय गायों की विशेषता ये है कि हमारे भारतीय गायों का दूध जो होता है वो बहुत ही पौष्टिक होता है, उससे बच्चों की बुद्धि बहुत डेवलप होती है छोटे बच्चों को अगर दिया जाए तो, आ, और बहुत ही न्यूट्रिटिव होता है, नरिशमेंट होती है। और दूसरी बात यह है कि ये रिसर्च में प्रूव हुआ है कि हमारे जो भारतीय प्रजातियों के जो गाय होते हैं उनका जो गोमूत्र होता है, उनका जो यूरिन होता है, उसमें ऐसी कंटेंट्स होते हैं जिनसे कैंसर तक क्योर किया जा सकता है। तो इसके कारण इसका पेटेंट भी निकाला गया है। आ, और अनफॉर्चुनेट बात यह है कि अमेरिका में इसका पेटेंट है, भारत में नहीं है। तो हम किसी अपने चीज़ की वैल्यू नहीं करते और बाकी लोग कर लेते हैं। और दूसरी बात यह है कि भारतीय प्रजातियाँ इतनी अभी इस, इसकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ चुकी है कि ब्राज़ील ने पिछले कुछ वर्षों में बहुत से हमारे इंपोर्ट किए हैं हमारी भारतीय प्रजातियाँ। इवन अफ्रीका भी इंपोर्ट करता है हमारी प्रजातियाँ। विशेषतः हमारे प्रजातियों को प्रेफरेंस दिया जाता है भारतीय प्रजातियों को। तो हमारे यहाँ तो गायों को पूजा जाता है, ये विदाउट रीज़न नहीं है, इसका बहुत अच्छा कारण है क्योंकि गाय बहुत यूजफुल होती है कंपेयर टू जो फॉरेन वैरायटीज होती है, जर्सी ब्राउन वगैरह, इनका दूध इतना नरिशमेंट वाला नहीं होता और वो बहुत पतला भी होता है, उसमें उतने न्यूट्रिएंट्स भी नहीं होते, ठीक है। Proper care for cattle is necessary for a clean and high yield of milk. जो प्राणी होते हैं, पशु होते हैं, उनकी ठीक से देखभाल की जानी चाहिए आ, और उन, उनका दूध उत्पादन बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। Uh, a balanced diet that is which includes all constituents of food should be given to cattle. It must include fiber rich coarse food, fodder and sufficient water. उनको बैलेंस डाइट देना चाहिए, सभी अच्छे अच्छे चीज़ें उन्हें खिलानी चाहिए, ठीक है, ताकि उनका दूध भी जो हो उसमें भी सारे न्यूट्रिएंट्स आ जाए, ठीक है। फिर आ, उनको बहुत चारा खिलाना चाहिए। फिर फॉडर यानी जो जिसे Marathi में वैरण जो कहते हैं, यानी उनका स्पेशल फूड होता है जिससे दूध का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, और उनको सफिशिएंट पानी पिलाना चाहिए। द कैटल शेड, पशु आहार जो होता है, आपने एडवर्टाइज देखी भी होगी, तो उसे कहते हैं fodder. The cattle shed should be clean and dry with proper ventilation and a roof. जो uh, ये होता है गोस्थान, मतलब गायों को जहाँ रखा जाता है गोठा, वहाँ पर अच्छा वातावरण, सफाई होनी चाहिए, ड्राइनेस होना चाहिए, वेटनेस नहीं होना चाहिए। और दूसरा है कि वहाँ पर हवा अच्छी आनी चाहिए और छत होना चाहिए अच्छा सा, धूप में नहीं रखना चाहिए, ठीक है। Cattle should be regularly vaccinated. उनको बीमारियों से बचाने के लिए वेटरनरी डॉक्टर के पास, जो पशुओं का डॉक्टर होता है, उनके पास ले जाकर उनको रेगुलरली वैक्सीनेट करना चाहिए, उनको चेक करना चाहिए क्या वो खाना ठीक से खा रहे हैं, पानी ठीक से पी रहे हैं, वो रेगुलरली चेक करके उनकी केयर करनी चाहिए।
What is mean by white revolution, who was its pioneer, what benefits did it bring. White revolution जो होता है, देखिए भारतीय शासन ने ऑपरेशन फ्लड नाम का एक प्रोग्राम शुरू किया था। ऑपरेशन फ्लड यानी उसे व्हाइट रिवॉल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। उसमें क्या डिसाइड किया गया था कि भारत जो है दूध उत्पादन भारत में बढ़ाना है बहुत ज़्यादा। तो भारत में बहुत कम दूध उत्पादन होता था, उसको बढ़ाने के लिए ये व्हाइट रिवॉल्यूशन या फिर ऑपरेशन फ्लड शुरू किया गया। तो उसके अंतर्गत भारत में, भारत फिर अभी जो है दूध उत्पादन बहुत बढ़ चुका है भारत में, और हम आई थिंक टॉप थ्री में हैं, थर्ड रैंकर है हम दूध प्रोडक्शन में। और ये जो प्रोग्राम है बहुत ही सक्सेसफुल रहा और गांव-गांव में ये विशेषता शुरू किया गया था भारत की एनडीडीबी ने, जिस, जिसका फुल फॉर्म है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, ठीक है। तो इन्होंने 1970s में ये शुरू किया था। एनडीडीबी के जो अध्यक्ष थे वो थे मिस्टर वेरगिस कुरियन, और उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई व्हाइट रिवॉल्यूशन को यशस्वी करने में, ठीक है। और बहुत दूध का उत्पादन बढ़ाया गया उसके अंडर। और एक उसका उदाहरण यह है कि गुजरात में एक डेयरी शुरू की गई जिसका नाम है Anand milk union limited. Anand milk union limited, इसका अगर शॉर्ट फॉर्म देखोगे आप तो अमूल होता है। आनंद मिल्क लिमिट, यूनियन लिमिटेड आपको जाना पहचाना नहीं होगा, लेकिन उसका शॉर्ट फॉर्म अमूल आपको जाना पहचाना होगा। तो अमूल जो है बहुत उसके प्रोडक्ट्स है मिल्क के, ये बहुत ही सक्सेसफुल प्रोजेक्ट रहा है अमूल का। उसके आइसक्रीम्स है, दही होता है, दूध होता है, बहुत से प्रोडक्ट्स होते हैं जो बहुत फेमस है। और अमूल जो है इस वर्ष, यानी उसने तो एक रिकॉर्ड ही कर दिया, टॉप ट्वेंटी में से सिक्सटीन्थ रैंक उसने कैप्चर किया है पूरे वर्ल्ड में। जो है जो डेयरीज है उनमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाने वाली, हज़ारों करोड़ रुपए इनका प्रॉफिट होता है सालाना, और दूध प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा होता है। तो ये सिक्सटीन्थ रैंक उसने पाया है अमूल में, ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। तो इससे हमें फॉरेन करेंसी भी मिलती है एक्सपोर्ट करके। Collect more information about animal husbandry. देखिए पशुपालन के बारे में आ, बहुत सी बातें ट्रेनिंग भी दी जाती है किसानों को, जैसे ब्रीडिंग कैसे करवानी है, उनको बढ़ाना कैसे, ग्रोथ कैसे करवानी है, उनकी केयर कैसे करवानी है, ठीक है। बफेलोज हो या शीप हो, आ, या फिर बकरियां हो या फिर आ, क्या कहते हैं मुर्गियां हो, ठीक है। ऊंट पाले जाते हैं राजस्थान में वगैरह, गधे पाले जाते हैं, कई बार पिग्स भी पाले जाते हैं, ठीक है, घोड़े पाले जाते हैं। इन सभी के पालन को कहते हैं पशुपालन, ठीक है। और इसके लिए आ, उनका यूज़ किया जाता है दूध के लिए, मीट के लिए, एग्स के लिए, वूल के लिए। वूल यानी जो मेंढी शिप जो होती है वो उससे हम वूल, ऊन जिसे कहते हैं, लोकर, वो प्राप्त करते हैं, ठीक है। और आ, उनकी केयर करते समय ये देखना चाहिए कि उनमें कोई बीमारी ना फैले, उसे रोका जाए, उनका वैक्सीनेशन करना चाहिए रेगुलरली, ठीक है। ये सब केयर करने की आवश्यकता है। और एनिमल हस्बेंड्री जो है वो आ, हमने देखा पहले भी एग्रो एग्रीकल्चर का कॉम्प्लीमेंट्री बिजनेस है, यानी एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ है। अगर आप खेती करते हैं तो आप पशुपालन भी आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब ट्रेनिंग, वैक्सीनेशन, मेडिसिन्स या फिर वेटरनरी डॉक्टर्स की सुविधा वगैरह आपको देखना चाहिए उसके। Find out from the internet the average daily milk yield from local and exotic varieties of cows. जो हमारी लोकल प्रजातियां हैं गायों की, वो एवरेज पाँच से सात लीटर दूध देती है, ठीक है। और एग्जॉटिक यानी फॉरेन के जो है जर्सी गाय वगैरह, वो बीस से तीस लीटर दूध देते हैं। लेकिन मैं बता दूं ये सिर्फ क्वांटिटी ज़्यादा होती है उनकी, नरिशमेंट के बारे में हमारे गायों जितना नरिशमेंट वर्ल्ड की कोई भी गाय का दूध नहीं होता, ठीक है। पोल्ट्री फार्मिंग यानी कुक्कुट पालन कहते हैं उसे, यानी मुर्गियों को पालना। Rearing of egg and meat yielding chickens is called poultry farming. Poultry farming किसे कहते हैं? चिकन्स, चिकन और एग्स, अंडे और चिकन को प्राप्त करने के लिए जो मुर्गियां पाली जाती है उन्हें कहा जाता है, उस बिजनेस को कहते हैं पोल्ट्री फार्मिंग, ठीक है। The objectives behind development of new hybrid varieties from a cross between Indian varieties like Aseel and exotic varieties like Leghorn are as follows. देखिए, कुछ विदेशी ब्रीड्स होते हैं लेगहॉर्न जैसे, और कुछ हमारे देसी ब्रीड्स होते हैं, प्रजातियां असील नाम की। तो इन दोनों के बीच में क्रॉस करवा के कुछ और हाइब्रिड ब्रीड्स बनवाए जाते हैं। Uh, to produce good quality chickens in large number, to develop the ability to withstand high temperature, to use by products of agriculture as poultry feed etcetera. देखिए जो विदेशी होते हैं ये लेगहॉर्न वगैरह, ये मोस्टली अमेरिका कनाडा के मुर्गियां होती है। तो वो जो है वो वहाँ पर ठंडा वातावरण होता है, उसके कारण वो यहाँ पर नहीं इतने कंफर्टेबली रह सकते। तो ये जो हमारे असील है ये हमारे वातावरण में आराम से होते हैं, रह सकते हैं, क्योंकि ये यहीं के हैं। तो ये लेगहॉर्न का जो आ, क्या कहते हैं उसे, अंडे बहुत ज़्यादा देती है वो, तो आ, लेकिन हमारी यहाँ आराम से रह सकती है। तो अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए और भारतीय वातावरण में रहने के लिए सुटेबल प्रजाति बनाने के लिए इनके बीच में क्रॉस करवाया जाता है, और जो उनको बच्चे होते हैं वो भारतीय वातावरण में भी अच्छे तरीके से रह सकते हैं और अंडों का प्रोडक्शन भी ज़्यादा देते हैं। तो ऐसे है। आ, और ये पोल्ट्री फार्मिंग करते समय आप ये भी कर सकते हैं कि जो आ, खेती में जो वेस्ट जा रहा है अनाज वगैरह वो उनको आप खिला सकते हैं। Rhode Island Red, New Hampshire, Plymouth Rock, Black Rock are varieties of chicken rear for eggs as well as meat. तो ये जो है मांस के लिए और अंडों के लिए ये प्रजातियाँ पाली जाती है। देखिए लेयर्स, ब्रॉयलर्स। लेयर्स यानी अंडों के लिए जो पाले जाते हैं वो, और ब्रॉयलर्स यानी जो खाने के लिए यूज किए जाते हैं। Chickens raised for eggs that are called layers. उनमें कौन आता है? लेगहॉर्न, मिनोरका, एंकोना, लेहमन। और ब्रॉयलर्स यानी जो मीट के लिए यूज किए जाते हैं वो, उनके उदाहरण हैं ब्रह्मा, लॉन्ग, कोचिन, असील। तो यहाँ पर कुछ उनके पिक्चर्स दिए हैं। नेक्स्ट है पशुपालन में sericulture. Silk worms moths are reared for production of silk. Silk यानी रेशम जो होता है, रेशम उद्योग को कहते हैं सेरिकल्चर। सिल्क वर्म्स को पाला जाता है, यानी जो रेशम कीड़े होते हैं उनको पाला जाता है। Bombyx mori is the most commonly used variety for this purpose. Bombyx mori नाम के प्रजाति के जो सिल्क वर्म्स होते हैं वो उनको पाला जाता है विशेष करके। The life cycle of silk moth consist of four stages, namely egg, larva, pupa and adult. चार स्टेजेस में uh, उनकी लाइफ साइकिल होती है, uh, उनके चार स्टेजेस होते हैं मुख्य लाइफ में। पहला है एग, ये ऐसे दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है लार्वा, नेक्स्ट है प्यूपा, ये अपना रूप भी बदलते जाते हैं अपना बाहरी। आ, फिर ये है अडल्ट मॉथ, पूरा ग्रो कर चुका हुआ। तो ऐसे होते हैं इनके चार stages. Thousands of eggs deposited by female moths are incubated artificially to shorten the incubation period. देखिए हजारों अंडे वो डिपॉजिट करती है जो फीमेल मॉथ होती है सिल्क वर्म्स की वो, और उनको इंक्यूबेट आर्टिफिशियली किया जाता है। इंक्यूबेशन यानी क्या, उनको आ, क्या कहते हैं उसे, उबाना, यानी उनको प्रॉपर वातावरण देकर उनको जल्दी आ, वो फोड़कर उनसे बच्चे निकालवाना, उनसे इंक्यूबेशन उसे कहते हैं। इंक्यूबेशन ऑफ एग्स यानी अंडा, अंडों में एम्ब्रियो डेवलप होकर धीरे धीरे जो बच्चा बाहर निकलता है उसे कहते हैं इंक्यूबेशन ऑफ एग। तो ये आर्टिफिशियली इंक्यूबेट किया जाता है ताकि उनका इंक्यूबेशन का पीरियड शॉर्टन किया जा सके, कम किया जा सके। Larvae hatching out of eggs are released on mulberry plants. जो लार्वे निकलते हैं अंडों में से, ये ऐसे, उनको मलबेरी नाम के प्लांट्स पर छोड़ा जाता है, ठीक है। और वो वो जो लार्वे होते हैं, larvae are nourished by feeding on mulberry leaves. उनको ये मलबेरी के पत्ते खाना बहुत पसंद होता है। ये उन मलबेरी के प्लांट्स बहुत खेती की जाती है उनकी, और उन पर ये छोड़े जाते हैं और वो बहुत खाते हैं फिर इनको।
After feeding for three four days larvae move to branches of mulberry plants. ये पत्ते खाते हैं तीन चार दिन, बहुत ज़्यादा खा जाते हैं और बाद में वो क्या करते हैं, ब्रांचेस पर मूव करते हैं। और the the silk thread is formed from the secretion of their salivary glands. ये जो लार्वे होते हैं ये ब्रांचेस के पास जाते हैं और उनको वो सलाइवा छोड़ने लगते हैं, सलाइवा मुंह से, और उनका जो सलाइवा होता है वो सूखने के बाद सिल्क का धागा बनता है, रेशम का धागा बनता है। उनका सलाइवा एक लंबा धागे की तरह बाहर निकलते रहता है कंटिन्यू, और वो उनके बॉडी के पूरा इर्द गिर्द विंड वाउंड हो जाता है, ठीक है, और वो सिल्क का धागा बनता है उससे, वो सूखने के बाद। Larvae spin this thread around themselves to form a cocoon. तो ये लार्वे क्या करते हैं, अपनी थूक से निकालते रहते हैं और वो धागा सूखते रहता है निकलने के बाद, और वो पूरा अपने बॉडी के पूरे इर्द गिर्द वुंड कर लेते हैं। देखिए ये ऐसे गोले बन जाते हैं सिल्क के, ये धागों के, ठीक है, उसे कहते हैं कोकून। तो the cocoon may be spherical in shape. ये ऐसे कोकून्स होते हैं व्हाइट कलर के, ये सिल्क के धागों का जो रील होता है जैसे वैसे होता है, ये ऐसे ब्रांचेस पर चिपके हुए होते हैं ये कोकून्स। आ, फिर ten days before the pupa turns into an adult all the cocoons are transferred into boiling water. ये आ, देखिए ये प्यूपा होता है, इसके अंदर कोकून के अंदर प्यूपा होता है, और ये क्या करते हैं, ये बाहर निकलने से पहले यानी ग्रो करने से पहले, प्यूपा अडल्ट मॉथ में कन्वर्ट होने से पहले, फोर्थ स्टेज आने से पहले इन कोकून्स को प्लांट से निकाला जाता है दस दिन पहले ही, और उनको उबलते हुए पानी में डाला जाता है। Due to the boiling water the pupa dies in the cocoon and silk fibres become loose. उबलते पानी के कारण अंदर का जो ये प्यूपा होता है वो अंदर ही मर जाता है, और जो सिल्क का धागा होता है वो चिपका हुआ होता है एक दूसरे के साथ, तो ये उबलते हुए पानी के कारण वो धागा पूरा निकल जाता है पूरा। These fibres are unwound, processed and reeled. तो इन धागों को अनवोन किया जाता है यानी खुला किया जाता है, और उनको प्रोसेस अलग अलग कलर्स लगाए जाते हैं, डाइज लगाए जाते हैं जैसे डिमांड है उसके तरह, और उनको रील्स में बनाया जाता है। Various kinds of fabric is woven from silk thread. Silk के धागे, सिल्क की साड़ियाँ तो बहुत फेमस है। भारत प्राचीन समय से uh, रेशम के कपड़े एक्सपोर्ट करता आ रहा है, ठीक है, तो ये बहुत फेमस है। Why the cocoons transferred to boiling water before the pupa develops into adult. तो यहाँ पर ये पूछा है कि ये जो प्यूपा, ये कोकून जो होता है वो उबलते पानी में क्यों डाला जाता है ये अडल्ट मॉथ में कन्वर्ट होने से पहले। इसका आंसर ये है कि ये प्यूपा अगर अडल्ट मॉथ में डेवलप हो जाता है तो ये अडल्ट मॉथ क्या करता है, ये कुकून को तोड़कर बाहर निकल जाता है, पूरा इसको तोड़कर बाहर निकल जाता है। उसके कारण क्या होता है, ये धागा जो होता है पूरा टूट जाता है। पहले ये कुकून अगर ऐसे के ऐसे उसको तोड़े बिना अगर आप डालते हो उबलते हुए पानी में तो ये पूरा अखंड धागा निकलता है, लंबा धागा। लेकिन अगर ये मॉथ अंदर डेवलप हो जाता है और अगर वो उसको कुरेद कर निकल जाता है बाहर, तो ये पूरा धागा की कंटिन्यूटी बिगड़ जाती है, वो पूरा टूट जाता है धागा, तो उसका कुछ यूज नहीं होता। इसके कारण उनको बाहर निकलने से पहले ही उबलते हुए पानी में डाला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चैप्टर समाप्त होता है मित्रों। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भरपूर शेयर कीजिए। कुछ डाउट्स हो तो नीचे कमेंट में पूछिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। अगर आप मेरे दूसरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैंने उनकी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में शेयर की है या फिर कमेंट सेक्शन में फर्स्ट पिन कमेंट में शेयर की है। धन्यवाद मित्रों, आपका दिन शुभ जाए।